प्रेज the Lord, hallelujah. फिर से इस लॉकडाउन के पीरियड में सुनने वाले सभी कलीसिया के लोग, हर एक दर्शकों का हम स्वागत करते हैं परमेश्वर की संगति में। विशेषकर ये दिन जब हम देख रहे हैं कि चारों तरफ बहुत दबाव, बहुत ही नहीं ऐसी परिस्थिति जिसमें भय, दहशत छाई हुई है और हर एक के मन में जो लोग ज़्यादातर इस महामारी को लेकर बहुत ही सजाग है, हर एक के मन में ये रहता है कि कहीं ये बीमारी मुझे न लग जाए, है ना। और ऐसे समय में नहीं, कलीसिया के लोगों के लिए, विश्वासियों के लिए नहीं, प्रभु की बातें क्या समझ लाती है, नहीं क्या बातें सीख सीखने वाली है ऐसे समय में, आ, ये हमें बहुत ही ध्यान देने वाली बात है। विशेषकर इस समय में हम देखने का प्रयास करें कर रहे हैं कि ये ये जो बातें इस संसार में इस समय में हो रही है, हम देख पाते हैं कि इस इस बात की भविष्यवाणी, इस बात का पूरा वर्णन प्रभु यीशु मसीह ने नहीं, जब वो इस संसार में सेवकाई कर रहे थे उस समय में वे बोल चुके थे कि जब मेरा आना निकट होगा तो ये ये बातें होगी। और इस समय में कुछ और भी ध्यान रखने वाली बातें हैं। जब हम देख रहे हैं काफ़ी लंबे समय से लॉकडाउन पीरियड में लोग हैं अपने अपने घरों में बंधे हुए जैसे है, एक वातावरण में जब कांस्टेंट कोई व्यक्ति रहता है तो उसका असर उसके दिलो दिमाग पर, उसके मन पर, उसके मानस पर छा जाता है और असर करता है। और इस समय के लिए परमेश्वर ने कुछ बातें बोली है जो ये वचनों में लिखी है, जिसको हम आज समझने का प्रयास करेंगे। आज के लिए जो वचन है परमेश्वर ने वो जब मैं प्रभु के चरणों में बैठा था तब ये बात ध्यान में लाई कि हम इस समय के लिए अपने आप को सचेत रखें। देखिए इक्कीसवां अध्याय लूका रचित सुसमाचार और इसकी चौंतीसवीं आयत में क्या लिखा है हम पढ़ेंगे। लूका इक्कीस और चौंतीस। जब चेले ने चेलों ने पूछा था कि प्रभु तेरे आने का और ये सब बातें पूरी होने का और ये सब कब होगा, यूं इसका कुछ नहीं गहराई से तू वर्णन कर। और परमेश्वर ने बहुत सारी बातें यहाँ पर वर्णन की। इक्कीसवें अध्याय में सातवीं आयत से शुरू करते हैं तो संकट और क्लेश के बारे में लिखा है, यरूशलेम के विनाश की भविष्यवाणी के बारे में है और प्रभु यीशु के पुनरागमन के बारे में लिखा है। और ये सब बातों का निचोड़ लाकर आखिर में चौंतीसवीं आयत में प्रभु आते हैं और क्या शब्द सबसे पहले लिखा है वहां पर हम पढ़ेंगे, इसलिए।
किस लिए? तो कि भाई ये समय में से जब हम गुजर रहे हैं, इसलिए प्रभु का आने का समय निकट है, इसलिए लिखा है, इसलिए सावधान रहो, ऐसा न हो कि तुम्हारे मन खुमार और मतवालेपन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्त हो जाए और वह दिन तुम पर फंदे के समान अचानक आ पड़े, क्योंकि वह सारी पृथ्वी के सब रहने वालों पर इसी प्रकार आ पड़ेगा। इसलिए जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बनो। क्या बात लिखी है? सावधान रहना है। और खास जो बात यहाँ पर लिखी है और वो है हमारे मन के बारे में। बोलिए मन के बारे में क्या लिखा है कि सावधान रहो कि ऐसा ना हो कि तुम्हारे मन, अब खाने पीने की बात को अगर छोड़े तो जीवन की चिंताओं से सुस्त हो जाए। नहीं, मन का सुस्त हो जाना, ऐसे पीरियड में से जब सभी लोग गुजर रहे हैं तो मन का सुस्त हो जाना, बाहरी परिस्थितियों का असर एक विश्वासी के मन पर क्या प्रभाव डाल सकता है। जब वो उस परिस्थितियों पर ढल जाता है कोई व्यक्ति, तब उसके मन की हालत क्या हो सकती है। यहाँ लिखा है कि सुस्त हो जाए, और लिखा है कि अगर सुस्त हो जाता है तो क्या-क्या हो सकता है। नहीं, और ये सुस्त ना हो जाए इसके लिए सॉल्यूशन भी प्रभु ने वहीं पर 36वीं आयत में लिखा है कि जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने। लिखा है जिसके बारे में तुम चिंता करते हो उससे बचने का उपाय यहां पर प्रभु के वचनों में लिख दिया गया है कि जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। जागते रहना और हर समय प्रार्थना करने का मतलब क्या है? नहीं, अगर हम ये करते रहेंगे तो लिखा है आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य हम रह सकते हैं। दूसरा, यही आयत हम मत्ती रचित सुसमाचार 26 और 41 में हम पढ़ना चाहेंगे। यहाँ पर भी वही बात लिखी है, मत्ती 26 और आयत 41। देखिए क्या यहाँ पर प्रभु का वचन कहता है। जब प्रभु यीशु गतसमना की बाग में थे और वहाँ पर अपने तीन चेलों के साथ वहाँ पर थे, तो वहाँ पर ये बात प्रभु उनको बोल रहे थे कि जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में न पड़ो। क्यों भाई? जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में न पड़ो। कौन सी परीक्षा? मन को सुस्ती में डाल देने वाली परीक्षा है ये, मन को सुस्त कर देने वाली परीक्षा।
इस समय के लिए और भी एक जगह लिखा है कि नूह के समय में ऐसा ही समय था कि लोग खाते पीते और विवाह के संबंध में मतलब बहुत ही डूबे हुए थे। और मन को संभालना एक बहुत बड़ी बात है। अगर इंसान अपने मन पर विजय पा लेता है तो आपो आप वो बाहर की हर एक परिस्थितियों का सामना कर सकता है। पर उसको सबसे पहले जरूरत है कि अपने मन पर वो विजय पाए, अपने मन को वश में रखे। और ये संभव परमेश्वर के वचनों से है। प्रार्थना में और जागते रहने की बात इसमें लिखी है। अब प्रार्थना तो करना समझ में आ गया व्यवहारिक रूप से, भाई चलो जागते रहो और प्रार्थना करते हो, पर जागना ये क्या बात हुई भाई? जागते रहना, बोलिए जागते रहना। अब जागते रहने की बात ये है कि कोई व्यक्ति परमेश्वर के वचनों के प्रति बहुत ही सचेत रहता है, क्योंकि जागते, जागते रहने का अगर हम विरुद्ध देखते तो उसका मतलब है सोना। मतलब सोने की अवस्था में इंसान को पता नहीं होता है कि उसके आसपास क्या हो रहा है, उसको ध्यान नहीं रहता कि उसके मन के साथ क्या भाई घटना घट रही है, उसका मन कोई परिस्थिति के वश में जा रहा है, उसको ध्यान में नहीं रहता है। पर जागते रहने का मतलब यही है कि अपने मन को परमेश्वर के वचनों से तैयार करना, अपने मन में प्रभु के वचनों को, अ, डालते जाना, भरते जाना। और प्यारो, अ, सुलेमान जो इस संसार में राजा हो गया, उसने भी अपने पुत्रों को यही बात बताई थी। अ, आप निकाल सकते हो नीति वचन चौथा अध्याय और तेईसवीं आयत। देखिए नीति वचन चार और तेईस क्या बात लिखी है वहां पर। सुलेमान राजा ने भी यही बात अपने बेटे को बताई थी कि भाई सबसे बड़ी बात, जिसने ये नीति वचन की किताब लिखी है पूरी, बहुत स-, सभोपदेशक लिखा, नहीं, वो ही व्यक्ति यहाँ पर कुछ खास एडवाइस अपने जीवन के अनुभव के आधार पर, निचोड़ पर वो अपने बेटों को यहाँ शिक-, शिक्षा दे रहा है। अ, दसवीं, अ, अ, सॉरी, तेईसवीं आयत लिखा है, सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। क्या लिखा है? सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। मतलब यहीं से जीवन का उद्भव है। अ, इंग्लिश में अगर हम देखते तो ऐसा लिखा है कि keep thy heart with all diligence, अपने हृदय की, अपने मन की सुरक्षा तू कर। अब यहाँ सुरक्षा का, अ, जो मूल अर्थ यहाँ पर है, उसका अर्थ देखने जाए तो इस प्रकार निकलता है कि to set a watchman over it, मतलब तेरे मन के ऊपर कोई एक वॉचमैन को तू रख कि जो तेरे मन की सुरक्षा करे, क्योंकि तेरे मन की सुरक्षा करना बहुत जरूरी है। ये वो वाली बात हो गई कि जैसे एक राजा अपनी शहर पनाह पर वॉचमैन को रखता है जो हमेशा पहरा देते रहते हैं कि कोई शत्रु कहीं से आ तो नहीं रहा है, और जब कोई शत्रु आता है तो उस शहर पनाह पर ध्यान रखने वाले, वॉच रखने वाले वो व्यक्ति आकर राजा को, लोगों को इत्तला करते हैं कि भाई कोई शत्रु आ रहा है, कुछ ऐसी गतिविधियां हो रही है कि जो हमारे लिए अच्छी नहीं है, हमारे लिए भली नहीं है। और प्रभु इसी प्रकार एक विश्वासी को यहां पर बोल रहा है कि अपने मन की संभाल रख, जागता रहना है और प्रार्थना करनी है। प्रार्थना तो सभी करते, पर जागते रहने वाली बात बहुत महत्व है। इंसान जागेगा तभी संभलेगा, इंसान जागेगा, जागता रहेगा तभी संभल सकता है प्यारो। जब वो सो जाता है उसको पता नहीं रहता है कि उसके साथ क्या हो रहा है या उसके आसपास क्या हो रहा है। और सुलेमान ने यहाँ पर नीति वचन चार होते इसमें यही बात बोली है कि इसी से जीवन का उद्भव है। अगर मान लो ये मन को कोई अपने वश में कर लेता है, नियंत्रण में ले लेता है, इसका मतलब क्या है कि अब मन का, मन के ऊपर हमारा कब्जा नहीं रहा, हमारे मन के ऊपर किसी और का कब्जा है। मान लो कोई भय का है, मान लो कुछ परिस्थितियों का है, मान लो कुछ ऐसी चीजें जिससे ये मन हम चाहते वो नहीं, पर दूसरी परिस्थितियों के आधार पर जो परिणाम होने वाले वो इस मन पर प्रभाव डालेंगे। और यही बात को हमें बहुत ध्यान में लेना है प्यारो। अ, एक और आयत हम देखना चाहेंगे, पहला यूहन्ना तीसरा अध्याय आप निकाले, पहला यूहन्ना उसका तीसरा अध्याय। इसमें हमारे मन के बारे में और भी कुछ लिखा है। पहला यूहन्ना उसका तीसरा अध्याय और उन्नीसवीं आयत लिखा है, इसी से हम जानेंगे कि हम सत्य के हैं और जिस बात में हमारा मन हमें दोष देगा उसके विषय में हम उसके सामने अपने अपने मन को ढाढ़स दे सकेंगे। आगे लिखा है, क्योंकि परमेश्वर हमारे मन से बड़ा है और सब कुछ जानता है। इक्कीस, हे प्रियो, यदि हमारा मन हमें दोष न दे तो हमें परमेश्वर के सामने हियाव होता है। यदि हमारा मन हमें दोष न दे तो हमें परमेश्वर के सामने हियाव होता है। परमेश्वर के सामने नहीं, कई बार कुछ दोष हमारे मन को कवर कर लेते हैं।
कब्जा कर लेते हैं कि भाई ऐसा है, मैं ऐसा हो गया हूँ, मैं तो परमेश्वर के बातों से भटक गया हूँ, अब प्रभु तो मुझसे नाराज हो गए हैं, अब मेरा क्या होगा, अब जरूर ये बाहर की परिस्थिति और उसका प्रभाव मुझ पर होकर ही रहेगा। कोई अच्छी या भली बात की अपेक्षा करना मेरे लिए अब मुश्किल हो गया है। और यही बात यहाँ पर लिखी है कि अब इसीलिए कि हमें नीति वचन चार और तेईस के अनुसार हमारे मन की सुरक्षा करनी है। इसका मतलब क्या है कि हमें हियाव रहे हर समय, हम जागते रहे और प्रार्थना करते रहे। अगर हम उस वातावरण में अपने आप को रखते हैं तो जरूर हम कभी भी, हमें यह सोचना नहीं पड़ता है कि मैं परमेश्वर के सामने गया हूं क्या होगा। मैं परमेश्वर के पास गया हूं, उसके अनुग्रह के उस सिंहासन के पास गया हूं और मुझे वहां से अनुग्रह मिलेगा। हालेलुया। इब्रानी चार और सोलह में वही बात लिखी है कि अगत्य के समय में हिम्मत से उस अनुग्रह के सिंहासन के पास आओ, जहां से क्यों बुलाया उसने? क्योंकि वो हमें इस परिस्थिति के आधार पर अनुग्रह देना चाहता है। उसका आना जब निकट है तो हमें और भी वो सचेत करके उसके आगमन के लिए वो तैयार करना चाहता है। और यही बात हमें ध्यान में रखनी कि हम हमारे मन की सुरक्षा करें। देखिए, आपने अगर बीज के दृष्टांतों को समझा हो तो उसमें चार प्रकार की बातें थी, नहीं कि बीज बोने वाला बीज डालने बाहर जाता है और चार अलग-अलग तरह की जमीन पर वो गिरता है। ये सुस्त हो जाने वाली बात, मन का सुस्त हो जाने वाली बात, ये किस, कौन सी जमीन पर असर कर रही है पता है? कौन सी जमीन की बात हमें ध्यान में ला रही है? तीसरी प्रकार की। देखिए, आ, मेरे साथ लूका रचित सुसमाचार आठवां अध्याय आप निकाले, लूका आठ, इसमें क्या लिखा है? लूका रचित सुसमाचार आठवां अध्याय और चौदहवीं और पंद्रहवीं आयत। इसमें पहला जो, पहली जो प्रकार की जमीन है वो मार्ग के कोर, मार्ग के किनारे की है। दूसरी थी वो चट्टान पर, मतलब पथरीली जमीन पर गिरी, जो बीज गिरे वो बात है। और तीसरी थी झाड़ियों वाली, झाड़ियों वाली जमीन, मतलब वहां पर जो आगे की दो प्रकार की जो जमीन थी वो उससे कुछ हटकर कुछ अच्छा इस जमीन में था, पर फिर भी जो अच्छी जमीन जो फलदायी होती है वैसा यहाँ पर नहीं था। और मसीही लोग जो, आ, लोगों के लिए यही बात बहुत ध्यान में रखने वाली बात है। यह ऐसी जमीन है कि जो वर्ड को, प्रभु के वचन को स्वीकार करती है, ग्रहण करती है और कमिटमेंट भी रखती है कि हाँ प्रभु तेरा वचन ये कहता है तो हम ये भी करेंगे।
और कुछ तकलीफ आती है तो उसका सामना भी वो करते हैं परिस्थिति का। पर कुछ है इस जमीन में कि जिससे जमीन मतलब हृदय, मतलब अपना हमारे मन की जो बात है, जिसकी सुरक्षा की बात है, हमारा मन क-, कैसे इन परिस्थितियों में सबसे अच्छा परफॉर्म करे, नहीं सबसे अच्छा, अ, प्रतिभाव दे, ये, ये बात हम आज समझने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए यहाँ पर हम पढ़ना चाहेंगे चौदहवीं आयत में लिखा है, जो झाड़ियों में गिरा यह वे है जो सुनते हैं पर आगे चलकर चिंता और धन और जीवन के सुख विलास में फंस जाते हैं और उनका फल नहीं पकता। मतलब ये लोग ग्रहण भी करते हैं, बहुत कुछ अच्छा रिजल्ट देते हैं, पर वो कितना होता है? क्षणिक, टेम्पररी, कुछ समय तक रहता है और बाद में चला जाता है। आज शायद इस भारी दबाव युक्त परिस्थिति में बहुत सारे विश्वासी लोग यूँ एकदम जागृत हो गए होंगे कि भाई चलो प्रभु का आना निकट है और हमें तैयार रहना है, ऐसे में हम क्या करें। कुछ लोग होंगे जो बहुत भय में चले गए होंगे, पर ये पीरियड जब पूरा हो जाएगा क्या होगा? वापस हम वो ही रूटीन लाइफ में, नॉर्मल लाइफ में अपने आप को डाल देंगे। हो सकता है आप में से बहुत सारे ऐसे हो कि जिन्होंने कुछ अनुशासन अपने जीवन में लाए हो कि भाई नहीं, ये पीरियड, लॉकडाउन पीरियड मेरे लिए बहुत अच्छा है कि भाई मैं प्रभु के वचनों का अभ्यास करूं, प्रभु के चरणों में बैठूं, कुछ अच्छा करूं, कुछ ज़्यादा, कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट लगाऊं प्रभु की बातों को सीखने के लिए, समझने के लिए। पर नहीं, कुछ बातें ऐसी है जो यहाँ पर लिखी है और वो है झाड़ियों में गिरे हुए बीज। क्या हुआ? धन और जीवन के सुख विलास में फंस जाते हैं। आ, इसमें इंग्लिश में जो वर्ड लिखा है वो है कि but being occupied with the affairs of life, इस संसार की चिंताओं से और संघर्ष से भी वो गिर जाते हैं। वापस वही बात की और हम ध्यान ले जाते हैं जो सबसे पहले पढ़ी लूका 21 और 34 में प्रभु यीशु ने बोला सावधान रहो, जागते रहो। क्यों? क्यों भाई? वही बात कि अपने मन के सुस्त ना हो जाए, ये परिस्थिति हमारी मन की परिस्थिति सुस्त ना हो जाए। चलो भाई हम खाते पीते तो नहीं है, खाते खाना तो खाते पर नहीं, यहाँ पर जो लिखिए मत वालेपन, मतलब जिसके बारे में प्रभु पसंद नहीं करते, दारू पीना और ऐसी सब चीज़ों में शामिल होना, चलो हम ये नहीं करते। पर दूसरी बात है कि जीवन की चिंताओं से, वही बात हमने यहाँ पर बीज बोने के दृष्टांत में पढ़ी। तीसरे प्रकार की जमीन वो है कि जो इस जीवन की चिंताओं में फंस जाती है। आज शायद बहुत सारे लोगों के मनों में ये भय छाया हुआ है कि भाई हमें बचे रहना है, हमें सुरक्षित रहना है, कहीं ये बात हमारे जीवन में ना आ जाए। हाँ, सुरक्षा तो रखनी ही है हमें, नहीं हम इसके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते, छेड़खानी नहीं कर सकते। हमें हमारे शरीर को भी संभालना है और इससे इसके साथ बहुत सारी बातें भी जुड़ी हुई है। पर सबसे ज़्यादा जो मूल बात है कि हमारे मन की, हमारे हृदय की सुरक्षा करना। कहीं हम इन चिंताओं के मारे, भय के मारे प्रभु के वचनों के प्रति जो प्रतिफल प्रभु चाहता है वो देने में पीछे तो नहीं रह जाते। हम शायद बहुत कुछ पढ़ ले, पर देखिए एक और बात भी है कि फल लाना, इस वचन को आ, वचन को हृदय में ग्रहण तो करना, सीखना, समझना, पर अच्छे फल लाना, जो अच्छी जमीन के लिए यहाँ पर लिखा है। आठवां अध्याय फिर से निकाले, क्या लिखा है, पंद्रहवीं आयत, पर अच्छी भूमि के वे हैं जो वचन सुनकर, मतलब सुनते हैं, भले और उत्तम मन में संभाले रहते। मतलब हमारा मन प्रभु हमेशा यह चाहेगा कि भला और उत्तम बना रहे, और क्या लिखा है, संभाले रहते हैं। जो जागते रहने का जो मूल बात है ना, वो वही है कि हम परमेश्वर के वचनों को कितना हमारे मनों को कैप्टिवेट करने देते, मतलब नियंत्रित करने देते, कंट्रोल्ड बाय वर्ड, कंट्रोल्ड होने देते वचन से। हम पढ़ने को पढ़ लेंगे, पर जब तक हमारे मन पर वो छाएंगे नहीं, तब तक दूसरी बातें होगी नहीं। देखो, आ, हमारे विचार पॉजिटिव भी हो सकते हैं, अच्छे भी हो सकते हैं और नकारात्मक भी हो सकते हैं। और ये ये तय करता है कि हमारा नजरिया या तो एटीट्यूड क्या होगा। और हमारा एटीट्यूड हमें हमारी क्रियाओं की ओर, मतलब एक्शंस की ओर ले जाते हैं, और हमारे एक्शन हमारे अचीवमेंट की ओर ले जाते हैं। नहीं, ऐसा ऐसी कहावत है कि कुएं में जो होगा वो ही बाल्टी में भरकर बाहर आने वाला है। मतलब हमारे मन में अगर मन की सुरक्षा हम नहीं कर रहे हैं तो क्या होगा? जिसने हमारे मन को कंट्रोल किया हुआ है उसने जो डाला होगा वो बाहर आएगा। हमारे एक्शन भी वैसे ही होंगे, हमारी क्रिया, बाहरी क्रियाएं भी वैसी ही रहेगी। जबकि परमेश्वर ने एक मसीही को, एक विश्वासी को संसार से अलग किया है। प्रभु कभी नहीं चाहेगा कि वो संसार के लोगों की नाई, संसार के लोगों के समान ही हर परिस्थिति में व्यवहार करे, हर परिस्थिति में निर्णय ले, हर परिस्थिति में जैसे संसार के लोग लेते हैं फैसले, तय करते हैं, कुछ नतीजे पर आते हैं, वैसे ही ये भी आए। प्रभु नहीं चाहता है। प्रभु चाहता है कि उसके चुने हुए जिनको परमेश्वर ने संसार में से अलग किया है, विश्वासियों की बात, वो वो ही करते रहे हर एक परिस्थिति में, अनुकूल परिस्थिति हो या प्रतिकूल परिस्थिति हो, जो प्रभु चाहता है उस परिस्थिति में वो करते रहे, तैयार रहे। हालेलुया। ताकि चिंताओं में, संघर्ष में ना फंस जाए, पर अच्छी भूमि की समान वे फल लाते हैं। यहाँ लिखा है कि भला और उत्तम मन बना रहना जरूरी है, और उस उत्तम मन में वचन को संभाले रख-, रखना भी उतना ही जरूरी है, और संभाले रखने के बाद धीरज भी रखना जरूरी है कि वचन जिसको मैंने मेरे हृदय में ग्रहण किया है वो कुछ काम लाए। प्यारो, इस लॉकडाउन के पीरियड में आपको शायद पुराने समय में क्या-क्या बातें सीखी, एक अच्छा मौका है, अवसर है कि उसको फिर से दोहराए, याद करें। क्या आप याद कर रहे हो कि इस लॉकडाउन के पीरियड में मजे ले रहे हो, अच्छा खाना बना रहे हो, दोस्तों के साथ चैटिंग कर रहे हो, या गेम पर चढ़ गए हो? कल एक भाई साहब मुझे मिले और मुझे बता रहे थे, एक, एक स्टोर पर मैं, अ, दूध खरीदने गया था और वहाँ पर उन्होंने मुझे रोका और बताया कि प्लीज़ हमारे लिए प्रार्थना करना, मेरे बेटे की जॉब चली गई है इस अवस्था में। और अब ये बात हुई है कि वो मोबाइल में खोया रहता है और चौबीसों घंटे, रात को भी मैं उठकर देखता हूँ तो वो गेम खेलता रहता है। मतलब उसके दिलो दिमाग पर बाहरी परिस्थिति का जो प्रभाव पड़ा है वो बहुत भारी है। वो, वो व्यक्ति विश्वासी है। आप सोचें, एक व्यक्ति इतना भी कंट्रोल हो सकता है, एक विश्वासी इतना भी कंट्रोल हो सकता है। और इसलिए प्रभु ने बोला है कि अपने मन की सुरक्षा करो, संभालो कि बाहर की चिंताएँ, बाहर की परिस्थितियों की चिंताएँ तुम्हारे मन को वश में ना ले ले, कंट्रोल ना कर ले, अपने आप को संभालो। देखिए दा-, दाऊद क्या आप कहता है इसके बारे में, भजन संहिता 119 में, नहीं, ये इन सब बातों में वो फंस न जाए और अपने आप को, अपने मन को संभाले रहे। इसलिए उसने क्या बात बोली है, 119 और 11 में क्या लिखा है, 119, भजन संहिता 119 और 11 क्या लिखा है, मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद्ध पाप न करूँ। मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा है, अपने हृदय में रखा हुआ है कि मेरा एक्शन, मेरा बाहरी व्यवहार जो कुछ भी हो प्रभु तुझे भाता हुआ ठहरे, तुझे जो पसंद हो वो बना रहे, ना कि मैं इस संसार के अंदर जो परिस्थितियां हैं उसके वश में मेरा मन चला जाए। भले ही मैं मान लो चलो ये लॉकडाउन पीरियड पूरा हो गया, सब अच्छा हो गया, मान लीजिए कि भाई चलो आप प्रभु में बहुत आगे बढ़े, हम सब लोग आगे बढ़े, पर आने वाला समय फिर से हम अपने रूटीन में जब खो जाएंगे, ये वचन क्या हम संभाले रहेंगे? जब हम उन, उन चार प्रकार की ज़मीन की बात करते हैं बीज बोने वाले दृष्टांत में, तो सबसे पहली ज़मीन के बारे में लिखा है कि शैतान ने क्या किया, जो बीज बोए थे वो कहाँ पर गिरे थे? क्या लिखा है? मार्ग के किनारे वाली ज़मीन। लिखा है कि शैतान आकर मन में से वचन उठा ले जाता है, कहीं ऐसा ना हो कि वे विश्वास करके उद्धार पाए। तेरहवीं आयत में लिखा है दूसरी प्रकार की चट्टान पर कि वे सुनते हैं, आनंद से ग्रहण भी करते हैं, पर जड़ न पकड़ने से थोड़ी देर तक विश्वास रखते हैं और परीक्षा के समय बहक जाते हैं। मतलब क्या हम ऐसे विश्वासी बने रहेंगे कि इस पीरियड में चलो हम सीख लिया, समझ लिया, सुन लिया और फिर भूल गए? प्रभु क्या चाहता है प्यारो, हम संभाले रहे और वचन हमारे जीवन में से फल लाता रहे। प्रभु की ये इच्छा है प्यारो कि हम इस प्रकार से हमारे मन को संभाले। देखिए एक और आयत हम पढ़ना चाहेंगे, मत्ती रचित सुसमाचार तेरहवां अध्याय, मत्ती तेरहवां अध्याय। जब मन सुस्त हो जाता है तो उसके परिणाम क्या-क्या हो सकते हैं, इसमें कुछ बात, कुछ बातें यहाँ पर लिखी है। मत्ती रचित सुसमाचार तेरहवां अध्याय और चौदह से हम आगे पढ़ते हैं। ये ऐसे लोगों के लिए लिखा है कि जो देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और नहीं समझते। लिखा है कि उनके विषय में यशायाह की यह भविष्यवाणी पूरी होती है कि तुम कानों से तो सुनोगे पर समझोगे नहीं, और आंखों से तो देखोगे पर तुम्हें न सूझेगा। क्योंकि, क्यों भाई? कानों से सुनेंगे पर समझेंगे नहीं, आंखों से देखेंगे पर सूझेगा नहीं, क्योंकि इन लोगों का मन मोटा हो गया है। क्या हो गया है? मन मोटा हो गया है। और मन मोटा हो जाने से क्या परिणाम हो रहे हैं? देखिए, वे कानों से ऊंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आंखें मूंद ली है। मतलब ऊंचा सुनते अनसुना करना, वैसी हालत है। और अपनी आंखें बंद करनी, दिख रहा है पर नहीं यार, नहीं देखना है, नहीं करना है ऐसा। लिखा है कहीं ऐसा ना हो कि वे आंखों से देखे और कानों से सुने और मन से समझे और फिर जाए और मैं उन्हें चंगा करूं। फाइनल जो बात है, प्रभु की आशीष और मैं उन्हें चंगा करूं। पर उससे पहले क्या आता है? सबसे पहले आता है कि उनका मन मोटा हो गया, इसलिए ये सब बातें हो रही है। और उनकी परिस्थिति ऐसी क्यों हो रही है? उनकी परिस्थिति में वे उन्नति नहीं देख रहे, तब्दीली नहीं देख रहे, ऐसा ही रहता है। क्यों भाई? क्योंकि मन मोटा हो गया है। हमने अभी पढ़ा कि सावधान रहो, जागते रहो, प्रार्थना करते रहो कि तुम्हारा, आपका मन, तुम्हारा मन मत सुस्त ना हो जाए और अचानक वो दिन आप पर आन पड़े। प्यारो, ये समझने वाली बात है। यहाँ पर जो वचन लिखा है कि if they should see with their eyes, English में जो बात है, if they should hear with their eyes, if they should understand with their hearts and should be converted, मतलब इसका मीनिंग लिखा है कि return to love and obedience of God. मन अगर सुस्त हो गया है, इसका मतलब है कि वो प्रभु की आज्ञाकारिता से और प्रभु के प्रति प्रेम से भी दूर हट जाएंगे। और अंतिम समय के लिए लिखा है कि बहुतों का प्रेम ठंडा पड़ जाएगा, और ये वही समय चल रहा है प्यारो। अभी जो उदाहरण मैंने दिया उन उस विश्वासी भाई का, बाहरी परिस्थिति का प्रभाव इतना पड़ा, मन मानो कि सुस्त हो गया है, चौबीसों घंटे उनको कुछ सूझता नहीं, बस वो गेम खेलते रहना। तो क्या विश-, एक विश्वासी के लिए ऐसा जीवन प्रभु ने चुना है? नहीं। अगर मन की सुरक्षा नहीं करेंगे हम तो यही अवस्था की ओर हम बढ़ते जा सकते हैं। और इसलिए प्यारो, ये, ये वो दिन है जिसमें हमें सबसे ज़्यादा सचेत रहना है। प्रार्थना तो करनी है, पर हमें जागते भी रहना है। और जागता वो ही रह सकता है जो परमेश्वर के वचनों की ओर प्रभु को, प्रभु के वचनों को अपने मन में भरने दे। अपने आप प्रभु को वचनों को हमारे मन में अगर हम भरने देंगे, जरूर जरूर वो वचन पवित्र आत्मा लेकर हमारे हर परिस्थिति में आगे आएगा और वो हमें बताएगा कि बेटा ये परिस्थिति में तू सचेत रहे, जागता रहे। प्यारो, यीशु मसीह की जब परीक्षा हुई, क्या हुआ था उससे पहले? चालीस दिन और रात उन्होंने उपवास किया था और परमेश्वर के साथ वो समय उन्होंने बिताया था। उसका परिणाम क्या आया वहां पर? जब प्रभु के साथ उन्होंने ज्यादा समय बिताया था, परिणाम क्या आया था वहां पर? ये बातें हमने, अ, हम सभी जानते हैं। नहीं, तीन प्रकार के परीक्षण आते हैं वहां पर। शैतान आता है और प्रभु के पास सबसे पहली उसकी जरूरत पूरी हो, यूं वो बात का परीक्षण आता है कि भाई तेरी जरूरत ये है और ये पूरी हो जाए। इस तरीके से लिखा है कि इस पत्थर को बोल कि रोटी हो जाए, और प्रभु यीशु मसीह वहां पर उसका सामना वचन से करते हैं। दूसरा परीक्षण भी आता है, उसका सामना भी वचन से करते हैं। इसलिए वो अपने मुंह से ऐसा बोलते हैं कि लिखा है, ऐसा लिखा है, ऐसा लिखा है।
अगर आपको याद हो तो एक सूबेदार परमेश्वर के पास आता है और बोलता है कि तू सिर्फ शब्द बोल और मेरा चाकर घर में ठीक हो जाएगा। मतलब परमेश्वर के शब्द में इतनी सामर्थ है, तो वो ही शब्द जो आदि में शब्द था, परमेश्वर के साथ था और वो खुद परमेश्वर था, वो यीशु मसीह को सिर्फ शब्द ही बोलना था वहां पर। पर यीशु मसीह शब्द नहीं बोल रहे कि भाई शैतान तो चला जाए यहां से, पर वहां क्या बोल रहे हैं? ऐसा लिखा है, ऐसा लिखा है, ऐसा लिखा है। क्या प्यारो, सच में हम हमारे दिलों में वचनों को, दिलों को अपने मनों में परमेश्वर के वचनों को भर रहे हैं? अगर नहीं भर रहे तो सचेत हो जाइए प्यारो। प्रभु का आना जब निकट है, हमारे मन को तैयार रखें। लिखा है कि उसकी बाट जोते रहो। कौन बाटे, बाट जोते रहता है? कौन बाट जो रहा है? जो परमेश्वर के वचनों में नहीं अपने आप को ढूंढ रहा है, जो परमेश्वर के वचनों को अपने मनों में भर रहा है। इसलिए कुलुस्सियों की पत्री तीन और सोलह में लिखा है कि अपने मन में परमेश्वर के वचनों को अधिकाई से बसने दो, अधिकाई से बसने दे। प्यारो, ये अच्छा पीरियड है हमारे लिए, अच्छा समय है कि हम और भी तैयार हो, और भी बल पाए और आने वाले समय के लिए तैयार हो। हाँ, पर ये बाहर जो समय हो रहा है उससे संसार के लोग भी भय खा रहे हैं और हम भी भय खा रहे हैं, तो क्या हुआ? हमें इससे डरना नहीं, हमें सचेत रहने की बात की है परमेश्वर ने। नहीं, हमें, हमें कौन सा आत्मा परमेश्वर ने दिया? भय का आत्मा नहीं, पर सामर्थ का आत्मा परमेश्वर ने दिया है। और इसीलिए हमें इस परिस्थिति का सामना सामर्थ के साथ, मतलब हमारे मसल्स को बढ़ा करके इन सब बातों में, हाइजीन में उलझाए रखने की बात नहीं है। अपने, अपनी आत्मा को, क्योंकि जो अंदर है वो बाहर आएगा, जो अंदर है वो बाहर की परिस्थितियों पर असर करेगा। अगर भय से भरे हो तो ऑटोमेटिक बाहर की परिस्थितियां हमारे ऊपर हावी रहेगी। पर अगर आप परमेश्वर के वचनों से भरे हो तो एक ताकत और एक कॉन्फिडेंस के साथ आप परमेश्वर के सामने उपस्थित होते रहोगे। इसलिए यूहन्ना के पत्र में लिखा है कि जब हम परमेश्वर के पास जाएं तो हमारा मन हमें हियाव दे। उस अवस्था में हमें हमेशा बने रहना है कि हमारा मन में एक हिम्मत बनी रहे। देखिए दाऊद भी किस प्रकार बोलता है, भजन संहिता पचपन, भजन संहिता पचपन, आखिरी ये दो आयत पढ़कर हम प्रार्थना में जाएंगे। भजन संहिता पचपनवा अध्याय। कुछ आदतें हैं जो हमारे अंदर हो जानी चाहिए प्यारो। हाँ, हम प्रभु का वचन मनन करते होंगे, पर जब रूटीन लाइफ में आ जाते हैं ना, लोग ऐसा भी करने लगते हैं कि भाई चलो प्रार्थना कर लिया, क्वाइट टाइम कर लिया, अब जो अपने चाहे वो करो।
सावचेत रहे ऐसे लोग। या भजन संहिता पचपन में दाऊद क्या कहता है, इसके जीवन में कुछ आदतें इसने डाली हुई थी इस व्यक्ति ने। लिखा है, परंतु मैं तो परमेश्वर को पुकारूंगा, सोलहवीं और सत्रहवीं आयत, और यहोवा मुझे बचा लेगा। लिखा है, सांझ को, भोर को, दोपहर को, लिखा है तीनों पहर मैं दोहाई दूंगा और कराता रहूंगा और वह मेरा शब्द सुन लेगा। तीनों पहर मतलब सुबह को, दोपहर को और सांझ को, तीनों पहर, तीनों समय इसके जीवन में इसने याद आदत डाली थी कि वो प्रार्थना में रहता था। और दूसरी बात हम भजन संहिता में पढ़ते हैं कि वो अपने मन में वचन को भी रख छोड़ा है, मतलब जागते रहने वाला व्यक्ति है और सचेत रहने वाला व्यक्ति। दानियल के जीवन में भी यही बात थी कि बाहर ऐसी परिस्थिति आई थी, फिर भी वो प्रार्थना में लागू रहना छोड़ता नहीं है। दानियल छः और दस में ये बात लिखी है, दानियल छः और दस। हम्म। जब दानियल को मालूम हुआ कि उस पत्र पर हस्ताक्षर किया गया है, तब वह अपने घर में गया, जिसकी उपरोठी कोठरी की खिड़कियां यरूशलेम की ओर खुली रहती थी, और अपनी रीति के अनुसार, क्या लिखा है, अपनी रीति के अनुसार जैसा वह दिन में तीन बार अपने परमेश्वर के सामने घुटने टेक कर प्रार्थना और धन्यवाद करता था, वैसा ही तब भी करता रहा, तब भी करता रहा। कई बार हम लोग रूटीन लाइफ में इतने विश्वासी लोग डीप डाउन हो जाते कि भाई चलो ऐसी लोग लिया, क्वाइट टाइम कर लिया, काफ़ी है। नहीं प्यारो, काफ़ी नहीं है। इस परिस्थिति में आपको और आपके परिवार को प्रभु ने संभाला है। आप सोचिए, अभी दो दिन पहले ही मैं, मैं एक ऐसे व्यक्ति, एक फोटोग्राफ आया, उसमें एम्बुलेंस का फोटोग्राफ था और उसमें नौ साल का बच्चा मास्क पहनाए हुए बैठा था। क्या आपने सोचा कभी ये हाल आपके बेटे का हो सकता है? पर नहीं है, आपको संभाला है परमेश्वर ने। चाहते हुए भी उस बेटे के माँ-बाप उसके साथ नहीं जा सकते। आप सोचो उस माँ-बाप पर क्या बीत रही होगी और उस बच्चे पर क्या बीत रही होगी। क्या आपको धन्यवाद हमें नहीं करना चाहिए? इस परिस्थिति में प्रभु ने हमें संभाला है। हाथ खड़ा करके तीन टाइम निकालो आप, जितने भी समय आप निकाल कर करना बैठो, आप बैठो, प्रभु का धन्यवाद करो कि प्रभु तूने मुझे, मेरे परिवार को, मेरी, मेरे वाइफ को, मेरे, मेरे बच्चे को, मेरी माँ को, मेरे बाप को, मेरे भाई को, मेरे बहन को तूने संभाला है, मुझे संभाला है प्रभु।
चारों तरफ ऐसी परिस्थिति है, प्रभु तूने मुझे और मेरे परिवार को इस इन्फेक्शन से बचाया है। प्यारो धन्यवाद करे, अपने मन को सुस्त होने ना दे, उस आग को सुलगते रहने दे अपने मन में, ताकि तुम जब इस पीरियड में से भी बाहर आओ कुछ नया ना हो हमारे लिए। हाँ, मेरी तो ये आदत बन चुकी है कि भाई मैं तीन टाइम प्रभु के चरणों में बैठता हूँ, मेरी तो आदत बन चुकी है कि मैं चार टाइम बैठता हूँ, कि जो भी हो, पर प्रभु के साथ ये समय हमें रहना है। प्रभु के चरणों में बिता, बिताने का ये समय है प्यारो, और अपने आप को तैयार रखने का समय। हम कैसे कह सकते हैं हम तैयार हैं प्यारो, जबकि हमारा मन कोई और कब्जे किए हुए है। ये दुनिया की परिस्थितियां ने हमारे मन पर कंट्रोल किया हुआ है। कुछ भी नया समाचार आ जाएगा तो हम, हम और भी उछल पड़ेंगे, ओ बाप रे ऐसा हो गया क्या, ऐसा हो गया, ऐसी परिस्थिति आ गई। नहीं प्यारो, प्रभु का वचन किस काम का है फिर? अगर हमारे मन के अंदर वचन नहीं है तो जरूर कुछ और बातें हमारे मन के अंदर हैं, जो संसार की बातें जो, जो प्रभाव डाल रही है, जो भय पैदा कर रही है, जो हमें हमारे मार्ग से भटका रही है। प्यारो, इसीलिए हर परिस्थिति में दानियल की यह आदत थी कि वो लिखा है उसकी रीति के अनुसार दिन में तीन बार परमेश्वर के सामने घुटने टेक कर प्रार्थना और धन्यवाद करता था। वैसा ही तब भी करता रहा। परिस्थिति विकट थी, विपरीत थी, फिर भी वो वो ही करता रहा जो परमेश्वर के प्रति उसकी जिम्मेदारी थी। आज क्या प्यारो, एक सामान्य बाइबल रीडिंग करके आप अपने आप को सुरक्षित महसूस कर रहे हो? प्यारो, सुरक्षा है, वचनों की सुरक्षा है, हम उसका दावा करना है, सब है, पर एक और जिम्मेदारी हमारी है कि परमेश्वर के साथ जुड़े रखना, जुड़े रहना और हमारे मन को सुस्तता की ओर आगे न बढ़ने देना, हमारे मन को बचाए रखना, हमारे मन की सुरक्षा करना, क्योंकि लिखा है कि उसी में से जीवन का उद्भव है। क्योंकि जैसे हमारे मन में हम सोचेंगे वैसे ही हम बनते जाएंगे, हमारे बाहरी कामकाज वैसे ही होते जाएंगे। एक आखिरी आयत हम पढ़ेंगे, अ, मत्ती छः और इक्कीस। लिखा है, क्योंकि जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी लगा रहेगा। बहुत सारे लोग परमेश्वर की ओर ध्यान लगाने में निष्फल रहते हैं। क्यों पता है? क्योंकि जहां धन है वहां मन है, है ना? हमारा मन कहीं और, हम कुछ और क्यों कर रहे हैं, हम क्यों तैयार नहीं है, क्यों, क्यों मन सुस्त हो जाएंगे? क्योंकि हमारा धन परमेश्वर को नहीं समझा है। जिस दिन हम परमेश्वर को सच में हमारा धन समझेंगे ना, हमारा मन कहीं और नहीं भटकेगा, हमारा मन उनकी बातों की ओर लगा रहेगा।
आपको याद हो तो लूत की पत्नी जब सदोम और गमोरा का जब नाश होने वाला था, तब क्या हुआ वहां पर? लूत की पत्नी के लिए नए नियम में भी प्रभु ने शिक्षा लिखी कि उसको याद करो, उसको याद करो कि उसका, उसका धन जहां था उसका चित्त वहां पर लगा रहा, और इसलिए उसने पीछे मुड़कर देखा और वो खार का खंभा बन गई। प्यारो, आज भी वही बात मैं दोहराना चाहूँगा कि अगर इस परिस्थिति में भी हम परमेश्वर के साथ रिश्ता गहरा नहीं बनाते हैं, हो सकता है हमारा मन कहीं और जुड़ा है। हमारे मन को भटकने देने से हमें बचाना है प्यारो। हमारे मन को कोई और कैप्चर करे, कैप्टिवेट करे, नियंत्रित कर ले, ओवर रूल कर दे, उसके ऊपर उसका शासन ला दे, उससे बचे रहना है प्यारो। और ये तभी हो सकता है जब हम परमेश्वर को हमारा मूल जाने, परमेश्वर को हमारा धन समझे, क्योंकि जहां धन होगा वहीं हमारा मन होगा। अगर दुनिया को आप, दुनिया में आपका धन आपने रखा हुआ है तो आपका ध्यान दुनिया में रहेगा। आप दुनिया की बातों की ओर लगे रहे तो क्योंकि दुनिया की बातें आपके लिए धन समान है, और इसीलिए परमेश्वर की ओर हमारा मन नहीं रहता है। आइए अपने आप को जांचते हैं प्यारो। उस परमेश्वर ने जो बात बोली है हमें सचेत रहना है। प्रभु सुरक्षा करने वाला है, बचाने वाला है। इस समय में हम बहुत दावा करते हैं, हर कोई यही बोलता रहता है कि साम 91 तो सबको याद रहेगा आज के दिनों में। पर वहाँ सबसे पहले जो लिखा है क्या आपको पता है? जो परम प्रधान के छाए हुए स्थान में बैठा रहे वो सर्वशक्तिमान की छाया में ठिकाना पाएगा। प्यारो, उसके पास बैठे रहने का अनमोल समय हमें मिला है। आइए अपने, अपने, अपने मन को और भी ज़्यादा सुरक्षित करें, और भी ज़्यादा आने वाले समय के लिए तैयार करें। बाइबल में ऐसा लगा महामारी नहीं, महामारियां आएगी। एक तो ये है अभी इसका पीछा नहीं छुड़ा, दूसरी आएगी, क्या करोगे? पर अगर आपका मन सुरक्षित होगा, अगर आपका ध्यान परमेश्वर और उसकी बातों में होगा, तो ये बातें आपको असर नहीं करेगी, ये बातें आपको भय में नहीं डाल देगी, निराशा में नहीं डाल देगी। नौकरी इस लॉकडाउन में बहुत सारे लोगों की छूट गई है, पर बाइबल में लिखा है कि वो धर्मी जन को खाना खिलाएगा, ऐसा लिखा है भजन संहिता में, नीति वचन, वो धर्मी जन को कभी भूखा नहीं छोड़ेगा। आप यारो, आप विश्वास रखिए, भले नौकरी नहीं है बाहर, आपका काम शायद छूट गया है, आपको लगता है कि अब, अब क्या होगा, what next, पर अगर प्रभु आपका धन है तो आपका घर चलेगा।
वो परमेश्वर है जो मुसीबत के समय में काम आता है। जैसे धन को लोग संभाल कर रखते हैं कि भाई रख लो, मुसीबत में काम आएगा। अगर आप परमेश्वर के साथ अपने आप को सच में कनेक्ट रखे हो, उसके साथ जुड़े रहते हो, वो मुसीबत के समय में वो धन काम आएगा आपके। वो आपका आपका, आपकी शहरपना है, पता है? यीशु परमेश्वर, उसका लहू आपकी शहरपना है। उस शहरपना को, उस दीवार को कोई तोड़ नहीं सकता है, कोई भेद नहीं सकता है। वो परमेश्वर है प्यारो, जो वफादार है, जो हर हाल में अपनी प्रॉमिस को पूरा करना जानता है। क्या सच में हमारा धन हमारा परमेश्वर है? तो ही हमारा मन वहां पर उसकी ओर लगा रहेगा। आइए इस लॉकडाउन के पीरियड में अपने आप को जांचते हैं, आंखें बंद करते हैं, प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर की ओर हमारे ध्यान को लगाते हैं। कुछ बातें मैं आपको पूछना चाहूँगा। क्या सच में आपका ध्यान, आपका मन भटक जाता है? क्या सच में सिर्फ कहने के लिए आप परमेश्वर के साथ जुड़े हुए हो? अगर ऐसा है तो सचेत होने का यह समय है, क्योंकि ऐसा समय के लिए प्रभु ने लिखा है कि ऐसे ही समय में मैं आ जाऊंगा, मेरा वह दिन तुम पर आ पड़ेगा कि मैं चोर की नाई आऊंगा, किसी को भी पता नहीं होगा, और मैं आकर मेरे लोगों को लेकर चला जाऊंगा। क्योंकि परमेश्वर हमें उसका धन समझता है। जैसे चोर कुछ चोरी करने, कुछ कीमती बातों को ले जाने के लिए उसकी ताक में रहता है और वो ले जाता है, वैसे ही यीशु का आना ऐसा ही होने वाला है कि वो अपनी कलीसिया को उठाकर ले जाने वाला है। पर क्या हमारा मन तैयार है? क्या हम मन से तैयार हैं? क्या उस घड़ी के लिए क्या हम तैयार हैं? मेरे प्यारे कलीसिया के लोगों, सुनने वाले एक एक व्यक्तियों को मैं कहना चाहूँगा, क्या आपका मन तैयार है उसके आने के लिए, उसके आगमन के लिए? अपने आप को परमेश्वर में मन लगाने दीजिए, अपने मन को प्रभु की बातों में लगाइए। इंटरेस्ट नहीं पड़ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है, फिर भी लगाइए, फिर भी समय बिताइए, क्योंकि इस समय के लिए आप बहाना नहीं निकाल सकते हो कि मेरे पास समय नहीं था। जब कलीसिया में आने का समय था, उस समय में सब लोग यही बोलते थे कि मेरे पास समय नहीं है वचन पढ़ने का, पर आज कहाँ हो आप? आज कहाँ है? प्रभु बोलेगा कि तेरे पास समय था, पर तूने समय का दुरुपयोग किया है।
समय का सदुपयोग कीजिए प्यारो, कहीं ऐसा ना हो कि बाहरी बातें, इस संसार की बातें आपके मन पर छा जाएं और आपके मन को नियंत्रित कर ले, आपके मन पर राजा बन जाएं और राजा जैसा चाहे, संसार का राजा जैसा चाहे वैसा आप करने लगो। हमें भटक नहीं जाना है, इसीलिए हमारे मन को सुस्त होने नहीं देना है। प्रभु से कहे, परमेश्वर मेरी सहायता कर इन समयों में, मुझे अनुग्रह दे कि मैं और प्रभु और प्रयत्न करके और भी यत्न से तेरी बातों में लगा रहूं, तेरी बातों में से तेरी इच्छा को ढूंढूं। मैं और भी यत्न करूं कि मैं तेरे पास और भी करीबी पाऊं। मैं और भी यत्न करूं कि प्रभु मैं तेरे वचनों से अपने आप को भर दूं। प्रभु मैं और भी यत्न करूं कि मैं तेरे दिल के करीब पहुंच जाऊं। प्रभु तू मेरी सहायता कर इन दिनों में, ताकि मैं तैयार रहूं। प्रभु हम इन समय में हम आपका धन्यवाद करते हैं कि आपकी बातों से आपने हमें फिर से टटोला है, हमारे साथ व्यवहार किया है, क्योंकि यह अंतिम समय है जिसमें से ये समय में हम लोग गुजर रहे हैं प्रभु, जिसके लिए आपने लिखा है कि हमें सावचेत रहना है, सचेत रहना है, जागते रहना है, प्रार्थना करते रहना है, कहीं हमारा मन सुस्त ना हो जाए। प्रभु हमें अनुग्रह दे प्रभु, इस समय हम आपके चरणों में अपने आप को रखते हैं प्रभु, आपकी सहायता मांगते, आपका अनुग्रह मांगते प्रभु कि इस समय में हम और भी तैयार रहे, हमारे मन को हम तैयार करें प्रभु, हमारे मन में जितना भी आपका वचन को हम भर सकते हैं उतना हम भरे, क्योंकि आने वाला समय है कि उस समय में शायद वचन का जैसे इस समय अकाल पड़ रहा है, उस समय शायद इंटरनेट भी ना हो, कुछ भी ना हो और भारी अकाल हो। प्रभु हमें अनुग्रह दे प्रभु कि हम आने वाले समय के लिए अपने आप को तैयार रखें, हर परिस्थिति के लिए हम तैयार रहे प्रभु, क्योंकि अगर हमारा मन तैयार रहेगा तो हम हर एक परिस्थिति का सामना कर सकेंगे। जैसे दाऊद ने और दानियल ने प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना किया परमेश्वर, उनके सामने गोलियात आया या तो कोई फरमान आए, उन्होंने अपना समय तुझे देना जारी रखा। वो भय में आकर दहशत में नहीं आ गए, पर परमेश्वर और भी बल पाने वाले तेरे दास बन गए परमेश्वर। वो अद्भुत विजय उन्होंने हासिल की। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं इस अंतिम परिस्थितियों में भी हम हारे हुए न रहे, पर हम विजय की ओर, विजय को लेकर आगे बढ़ने वाले लोग बने प्रभु। हमारी यह प्रार्थना है प्रभु, तू हम पर और हमारी कलीसिया पर, सुनने वाले हर एक व्यक्तियों पर तू अनुग्रह कर परमेश्वर, कि हमारे मन से हम तुझसे, तेरे साथ हमेशा जुड़े रहे परमेश्वर, क्योंकि हमारा मन अगर तुझ में है तो हमारा ध्यान तुझ में रहेगा परमेश्वर।
तू हमारा धन है प्रभु, तू हमारा सब कुछ है, जो मुसीबत में काम आता है, जो छला नहीं जाता है, जो नाकामा नहीं रहता है परमेश्वर, जो काम आता है और हमें छुड़ाता है, हमारी परिस्थिति को बदलता है, तू वो धन है हमारा यीशु। हमारे जीवन को फिर से हम आपके चरणों में लाते हैं परमेश्वर। हमें और भी अनुग्रह दे कि इन दिनों में समय का हम सही उपयोग करें, अपने आप को वचन को पढ़ने में, उस पर ध्यान लगाते रहने में और हमारे मन को वचन से भरने में प्रभु हमेशा हम उत्सुक रहे, यत्न करते रहे, प्रयत्न करते रहे, प्रयास करते रहे प्रभु। हमें प्लीज यह अनुग्रह दे परमेश्वर, ये समय हमारे हाथ से निकल ना जाए परमेश्वर। प्रभु बहुत सारी बातें हमारे मनों पर छाना चाहती है, बहुत सारा भय छाना चाहता है, पर अगर तेरा वचन हमारे भीतर है तो प्रभु कुछ भी नहीं है जो हम पर हावी हो सके प्रभु। और हम आज वो ही बात हम आपसे मांगते प्रभु कि इस परिस्थिति में हम और भी ज्यादा, जैसे सोना ताया हुआ होता है परमेश्वर, जिसको तपाकर प्रभु और भी शुद्ध किया जाता है, इस परिस्थिति में से हम और भी ताए हुए सोने की माफिक बनकर बाहर निकले पिता। प्रभु यीशु तू तेरी कलीसिया को तैयार कर, तेरे लोगों को तैयार कर। प्रभु यीशु के नाम में हमारी प्रार्थना आपके चरणों में लाते हैं, इसे कबूल करें प्रभु। हम प्रार्थना करते हैं यहाँ पर सुनने वाले लोगों में अगर कोई भी भय में है, चिंता में है, बाहरी बातों से दबा हुआ है, शायद नौकरी चली गई है, कोई बीमारी लागू हुई है, या तो कोई इन्फेक्शन उनको हुआ है, प्रभु आज हम हमारे हाथों को बढ़ाते हैं और हम तेरे वचन को याद करते हैं कि तेरे मार खाने से, तेरे कोड़े खाने से हम चंगे हुए। प्रभु तूने हमारे लिए सब कुछ सहा इसलिए कि तू हमें एक भरपूरी का और बहुतायत का जीवन दे। और प्रभु आज तेरी चुकाई हुई कीमत को हम याद करते हैं और जो अधिकार आपने दिया है उस अधिकार के तहत सुनने वाले हर एक के लिए परमेश्वर हम चंगाई को बोलते हैं। यीशु के नाम में चंगाई छा जाए इनके जीवनों पर, इनके शरीरों पर। प्रभु यीशु के नाम में हम चंगाई को बोलते हैं। अगर कोई चिंता में है, भय में है, प्रभु यीशु तेरी शांति को हम बोलते हैं। प्रभु यीशु के नाम में हम शांति को बोलते हैं। प्रभु तेरा अनुग्रह हो परमेश्वर। प्रभु हमारी प्रार्थना है जिनकी नौकरी इन दिनों में इस पीरियड में चली गई है, प्रभु प्रभु आपका अनुग्रह उन पर आए परमेश्वर। तू उनका धन है परमेश्वर। हम प्रार्थना करते तेरे वचन को के अनुसार तूने लिखा है कि अकाल के समय में वे तृप्त रहेंगे। प्रभु तू कभी भी कमी घटी बनी नहीं रहने देता, तू हर कमी घटी को पूरा करने वाला खुदा है। प्रभु ऐसे समय में हमारी कलीसिया में या सुनने वाले लोगों में यदि कोई भी किसी ने नौकरी गंवाई है, प्रभु आज हम प्रार्थना करते हैं सारी चिंता हट जाए उनके जीवन में से और प्रभु तेरी शांति इनके मनों की रखवाली करे परमेश्वर। कोई भय में वह ना आ जाए, कोई चिंता में न पड़े रहे परमेश्वर। पर प्रभु हम प्रार्थना करते, तू हर परिस्थिति में से मार्ग निकालने वाला खुदा है, इनके लिए तू मार्ग निकाल परमेश्वर। इनका पूरा करने वाला खुदा है प्रभु, तू प्रबंध करने वाला प्रभु है, तू प्रबंध, तू परमेश्वर, इनके लिए प्रभु तेरे प्रबंध को खोल दो परमेश्वर। हम दुआ करते परमेश्वर, जल्द से जल्द ये जो पीरियड है प्रभु, प्रभु ये हट जाए परमेश्वर। वायरस का जो अटैक चल रहा है प्रभु पूरे संसार में, हम आज प्रार्थना करते हैं प्रभु तेरे आत्मा में वो सामर्थ्य है परमेश्वर, तेरे आत्मा में वो सामर्थ्य है प्रभु। मृत्यु को तेरे पास आ-, कभी ना आ सकी परमेश्वर। मृत्यु ने के द्वार प्रभु कभी बंद न रहे तेरे लिए। तू मृत्यु पर विजयी ठहरा वो परमेश्वर है, तू विजयी हुआ है मृत्युंजय परमेश्वर है। हम आज प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, इस संसार में फैली हुई इस महामारी में तू तेरे लोगों को बचा परमेश्वर। प्रभु जो निर्दोष लोग हैं, जो लाचार लोग हैं, जो अनजान है, अनअवेयर है प्रभु, तू उनको बचा परमेश्वर, तू उनको बचा परमेश्वर। यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते पिता, यह महामारी का बल प्रभाव यीशु के नाम में जाता रहे, जाता रहे, यीशु के नाम में जाता रहे प्रभु। तेरे आत्मा का सामर्थ फैले परमेश्वर, फैले प्रभु। तेरी कलीसिया के लोग, तेरे लोग प्रभु जब दुआ कर रहे, चारों तरफ प्रार्थना कर रहे परमेश्वर, हम मांगते हैं परमेश्वर ये अंधेरा हट जाए परमेश्वर, यीशु के नाम में ये अंधेरा हट जाए और प्रभु धार्मिकता का सूर्योदय हो प्रभु, यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते पिता। दया करो परमेश्वर, जितने भी रिसर्च साइंटिस्ट प्रभु जो भी काम कर रहे परमेश्वर, उनके कामों को, उनके प्रयासों को आप आशीषित करें परमेश्वर, ताकि परमेश्वर जल्द से जल्द प्रभु इसमें से, इस एपिडेमिक में से बाहर आने की कोई वैक्सीन प्रभु इस संसार में उपलब्ध हो और लोगों के लिए राहत हो परमेश्वर। हम मांगते परमेश्वर प्रभु जल्द से जल्द प्रभु आप इसको बाहर लाइए परमेश्वर। जो लोग इसमें शामिल है प्रभु उनको बुद्धि और ज्ञान से और भी भरपूर करे प्रभु। हम दुआ करते प्रभु ये समय में से प्रभु तू तेरी कलीसिया को और भी शुद्ध और पवित्र करके बाहर ला परमेश्वर, ताकि तेरी महिमा हो परमेश्वर। धन्यवाद आज के इस समय के लिए प्रभु आपने अनुग्रह दिया कि हम मिलकर प्रभु अलग-अलग अपने अपने स्थानों में, घरों में प्रभु तेरे वचनों को समझ सके, सुन सके और हमारे मनों को तैयार करने के लिए प्रभु आपने जो बातें सीख सिखाई प्रभु उसको सीख सके पिता। हम धन्यवाद करते हैं उसके लिए, हम आभारी है परमेश्वर। सारा आदर और मान और महिमा हम आपको देते हुए प्रार्थना यीशु के नाम में करते हैं, आमीन। प्रभु की सिखाई हुई प्रार्थना साथ मिलकर बने, वो આકાશમાંના અમારા બાપ, તમારું નામ પવિત્ર બનાવો, તમારું રાજ્ય આવો, જેમ આકાશમાં તેમ આ પૃથ્વી પર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાવ. દિવસની અમારી રોટી આજ અમને આપો. જેમ અમે અમારા અપરાધીઓને ક્ષમા કરે છે તેમ તમે અમારા અપરાધ અમને માફ કરો. અમને પરીક્ષામાં ન લાવો, પણ ભૂંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો, કેમ કે રાજ્ય તથા પરાક્રમ તથા મહિમા સર્વકાળ સુધી તમારા છે. आमीन। उस महान पिता परमेश्वर का अद्भुत और असीम गहरा प्रेम, यीशु मसीह का फेवर, अनुग्रह और पवित्र आत्मा का साथ, सहभागिता, संगति, उत्तेजन और बढ़ावा आज से लेके हमेशा तक कलीसिया के हर एक सदस्यों के साथ, हर एक विश्वासियों के साथ, हर एक मसीहों के साथ बनी रहे यीशु के नाम में, आमीन।